नवरात्री उत्सव की धूम पूरे देश में आज से शुरू हो गई है। पश्चिम बंगाल के परम परागत दुर्गा महुत्सव की थीम पर मुंबईकर बोरी वली में भव्य नवरात्री उत्सव के रंग और उत्साह देख सकेंगे। गर्बा और डांडिया के लिए प्रसिद बोरी वली में पहली बार गीत संगीत और नृत्य के साथ भक्तिरस नवरात्री महुत्सव दो हजार चौबीस बहुत अनूथे तरीके से आयोजित किया गया है। सुनील राने बताते हैं कि हमने नवरात्री महुत्सव दो हजार चौबीस में बॉलीवुड के बड़े स्टॉर्स डिवोशनल सिंगर के साथ ही अनूप जलोटा और हेमा मालिनी है लेजनरी कलाकारों की प्रस्तुतियों के साथ इस महुत्सव हो बहुत ही भव्य रूप द चांदनी शर्मा, नेहल चुडास्मा, रिशब जैन एंड बैंस, रिशिका एंटीम अर्विंद वेगडा और मनोज मिश्रा की प्रस्तुती स्थानिय निवासियों को देखने को मिलेगा। सबसे पहले आज नवरात्री उत्सव के निमित्व से मैं सबको, पूरे हमारे कार्यकरताओं को, नागरिकों को, बोर्यू लिके, सबी हमारे नागरिकों को मैं सबसे पहले नवरात्री की शुपकामनाय देता हूँ, शुबेच्चा देता हूँ, नवरात्रों उत्सव, ये कलपना की पिरी योजना को एक नए पंक दिये वैसे तो बोरियूलिय में सभी जगाओं पे दांडिया का कारेकरम दुर्गा देवी का भव्य रूप जो हमारे पीछे है जो आपको अभी कहीं क्षणों में देखने को मिलेगा और मुझे लगता है कि बोरुली के सभी लोगों ने बहुत बड़े-बड़े गायक और गाही काओं के माद्यम से नवरातरी उत्सव का पूजन किया है यहाँ पर देवी दुर्गा मा का वो दुरुष्य होगा जहाँ पर हम कहते है कि महिशासुर मर्दिनी दुर्गा मा का भव्य उत्सव कलकत्ता में होता है और वैसा ही पहले बार मैं तो कहूँ कि मेरे जीवन में मैंने मुंबई में भी इतना विशाल ऐसा दुर्गा देव करके ये पीछे का भव्य सेट बनाया है और इसके लिए बोर्विली के और मुंबे के सभी लोगों को मैं इस नवरात्री उत्सों में आमंतरित करता हूं जहां पर आने वाले नौ दिन में लगातार भरत नाट्यम कत्थक जिसको हम कहते कि अलग-अलग नृत्य के अविश्का सु brananiniə हेमा जी का दूरगा देवी का अनृत्य होगा यहां पर तन अधन लटा मंगेशकर जी के कारेक्रमोग के उपर अलग-अलग नृत्य के माध्यम से याने ODC, मनीपूरी, भरतनाट्यम, कथक इसके माध्यम से राग संगीत के माध्यम से भी यहां पर कारेक्रम होंगे ऐसे अलग-अलग कारेक्रम है और ये कारेक्रमों के माध्यम से देवी की पुझा होगी मुझे लगता है ऐसे पहले बार दुर्गा देवी नवरातर उट्सव समीती बुरियुली इसके माद्यम से यह कारेक्रम हो रहा है मैं आप सब को यह कारेक्रम में आमंतरीत करता हूँ बोरियोली के साथ साथ जो उत्तर मुंबई की जनता है और जो जनता विरार से मुंबई तक है जो आना चाहती है उन सब को हमारे भक्ती रस के इस कारेक्रम में आने के लिए ऑनलाइन पे आप जाएए कोई इसकी फीज नहीं है कोई पैसे भरने नहीं है और आपको निशुल्क इस कारेक्रम में आने मिलेगा और मा दुर्गा देवी की वो आराधना और वो उपासला आपको करने का मौका मिलेगा वैसे पासेस के बारे में देखो ऐसा है कि सब जगापे जो नवरातरी होते हैं वो नवरात्रियों का भी मैं समर्दन करता हूँ, होने भी चाहिए, उसकी कीमत भी बहुत जादा होती है, और जैसा हम देखते हैं कि स्टेज लगाना, वहाँ पर फलियों के माद्यम से बड़े ग्राउंड को सजाना, बड़े बड़े गाईका को लाना, लेकिन वहाँ पर पासे कीमत है, हर कोई चीज की कीमत तो होती है, अच्छा अगर आप चितरपड देखने को जाते हो, तो भी हम पैसे भरते ही है, तो मुझे लगता है कि वो सभी नवरात्रियों को भी मैं शुबेक्चा देता हूँ, बहुत मेहनत और परिश्रम से भी वो नवरात्रियों को सजात है, लोग भी आते है, आनन्द लेते हैं, बड़ी-बड़ी गाईकाएं वहाँ पर आती है, उन सभी को और बोरियूली में नवरात्रियों की तो धूम चलती है, तो इसके लिए मैंने दांडिया से थोड़ा हटके, भक्ति के मार्ग में लोगों को लेके चलने का एक प्रहा है, मैं तो आपको कहता हूं कि पिछले 27-28 वरशों से मैं राजनिती में हूँ, राजनिती से बाहर सामस्कुरूतिक करड़ में जभी-कपी उम करता हूं, चाये सामस्कुरूतिक हो, सामाजीक हो, या देश के लिए जो करड़ में हो, वो सबके सोचने के बाहर जाके मैं में जाक के उनके परिवार को मदद करने के लिए मैं स्वैम पूरे देश भर में जाता हूँ मनिपूर से लेके मिजवराम तक मिजवराम से लेके नागालेंड तक नागालेंड से लेके सिक्किम तक अपने जवान बॉर्डर पे बहरा देते है गोली बारी होती है आतंगवादियों के साथ जूंचते समय जख्मी हो जाते है तो उनको वहाँ से सरत से लेके अपने अस्पताल तक लाने के लिए आटाट एंबुलेंस मैंने उन राज्यों में दी है ऐसे बहुत सारे काम सामाजिक जीवन में मैं करता हूँ सांस्कुरूतिक में भी करता हूँ और इसके लिए मुझे लगता है कि जब ये मेरे मन में बात आई ये तो माँ देवी की कुरूपा थी कि दांडिया के इस धूम में कुछ अलग कुछ हटके करने का एक मौका ये सौबा गया है कि देवी माने मुझे दिया और कुछ खशनों में मैं आप लोगों के लिए देवी मा की जो प्रतिमा है हमारे जिन कलाकारों ने बनाई है उसका रूब आप जब देखोगे और शाम को यहाँ पर जिस प्रकार से रुट्य के माद्यम से देवी की आरादना होगी वो आरादना और सादना देखके ये संगम जो है ये भक्ती का बहुत बहतरीन और अद्बूत संगम होगा इसा मुझे लगता है युवाओं को प्रेरीत देखो अभी ऐसा है कि यहाँ पर जिन युवाओं के माद्यम से रुत्य होगा वहां पर अलग अगर सोचे तो ये सब करने के बाद्यम से कितने लोग़ों को रोजगार मिला है जो फिल्मों में काम करने वाले लोग है उनको भी मिला संगीत के क्षित्र में काम करने वाले अनूप जी जैसे अनूप जलोडा जी जैसे बहुत क्षेष्ट संगीतकार और गायके जिन्होंने भजन की एक सीमा जो पहले तय हुआ करती थी उस सीमा को इतने उचाई पर लेके गए अपने भजन से अपने आवाज से तो मुझे लगता है कि युवाओं उने भी भारत की संस्कूरूती और परंपरा को कही ना कहीं देखना चाहिए और ये अगर हमारी पीडी सुशिक्षित तो जरूर है जिसको हम इंटेलेक्च्वल कैपिटल कहते हैं ये पीडी अगर भारत के आने वाले समय में अधूनिक भारत में अगर अपने कंदे पे भी मजबूती से भारत की बागडोर संबालते हैं तो भारत ऐसा एक देश बने कि आने वाले समय में नबल के अमेरिका नबल के चीन भारत क्रमांक एक का विश्व में देश होगा इस साल की थीम जो कलकता की है लेकिन ये इस साल की थीम में देवी मा के अलग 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 रूप होते है जैसे दुर्गा देवी है, मा लक्षमी है, अम्बे मा है, सरस्वती देवी है तो मुझे लगता है कि यहां पर हमने दुर्गा देवी का वह भव्य रूप खड़ा किया है और इसमें हर दिन अलग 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 नुरुत्य के अविश्कार से यहां पर शाम की जो संध्या है, उस संध्या को सजाए जाए जाएगा अब कैपेसिटी ऐसा है कि यह तो फ्री है, सिर्फ ऑनलाइन जाना है और पासेज लेना है, तो यहां पर करीबन साथ सो लोग बैटेंगे, साथ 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 सतर सतर नुर्ट्यांग गना यहां पर उसका अविश्कार सादर करेगी, और यह देखने लायक और जिनको यहां पर इस सबागरुव में आने का मौका मिलेगा, उनका विशेज रुप से भागया होगा, दुर्गा देवी का दर्शन भी होगा, और अच्छे-च्छे कला करों का वो समा उनको देखने को मिलेगा, ते पूजा करेंगे ऐसा नहीं है, लेकिन सिर्फ पूजा नहीं है, यहां प पर भक्ती है, आप विचार करो, दांडिया खेलने के लिए जो वर्ग जाता है, और जो 40 के बाद का वर्ग है, 45 के बाद का वर्ग है, वो क्या करता है, तो मंदिरों में जाता है, पूजा करता है, देवी मा के चरणों में प्रार्थन आरपन करता है, तो यह आप अगर किस कि इसके लिए उसकी कोई चिंता नहीं चिंता तो थी यह बनाने की और ये तो देवी मा के अशिरवात से और हमारे कारे करताओं की मेहनत से और कला करोंगे विशेश परिश्रम से ये बनाएं इसके लिए इसको मैं भी आप लोगों के लिए देवी बापा दर्शन दिखाता हूं और फिर हम